Hello everyone, welcome back, welcome to Eye Caretaker. I am doctor Deepak Thakur, consultant optometrist. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं LASIK surgery कराने के बाद चश्मे का नंबर आने के कितने चांसेस होते हैं। जब भी हम किसी हॉस्पिटल में जाके कंसल्ट करते हैं LASIK surgery के बारे में, हॉस्पिटल्स में ये बताया जाता है कि आपका चश्मा पूरा हट जाएगा, साथ में चश्मे का नंबर वापस आने के पॉइंट टू फाइव या पॉइंट फाइव वापस आने के भी चांसेस होते हैं। किसी किसी हॉस्पिटल में मैंने ये भी सुना है कि ये बताते हैं कि आपका चश्मा परमानेंट हट जाएगा, बाद में कभी भी आपको चश्मे का नंबर नहीं आएगा। तो कौन सी बात बेसिकली ठीक है, चश्मा आने के चांसेस होते हैं नहीं होते, आज इस टॉपिक के ऊपर हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो बेसिकली जब भी चश्मा हटाने वाली सर्जरी करी जाती है, वो कौन सी टेक्नोलॉजी से करी जा रही है, जैसे कि लेसिक से भी हो सकती है, आईसीएल से भी हो सकती है। उस टाइम पे क्या करा जाता है, जब आपकी आंख के अंदर लाइट आ रही होती है, लाइट आने के बाद वो आपके पर्दे तक नहीं पहुंच पाती, तो वो लाइट आंख के आगे रह जाती है या फिर आंख के बाहर चली जाती है। अगर आंख के बाहर आ रही है तो hyperopia बोलते हैं, अगर आंख से के पर्दे से पहले वो लाइट आके इमेज बना रही है तो उसको myopia बोलते हैं। तो बेसिकली उस टाइम पे हम लोग आपके चश्मे के रिफ्रैक्टिव एरर को बिल्कुल ठीक कर देते हैं। लेसिक करें या फिर आईसीएल करें, दोनों ही सर्जरी के अंदर प्रेजेंट टाइम के चश्मे को ठीक करा जाता है। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया हुआ है कि चश्मे का नंबर बेसिकली कैसे आता है। तो हमारा जो eyeball होता है, eyeball का साइज नॉर्मल के कंपैरिजन में अगर ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो हमारी आंख के अंदर माइनस का नंबर आ जाता है। अगर एज कंपेयर टू नॉर्मल हमारा eyeball का साइज छोटा रह जाता है तो हमारा प्लस का नंबर आ जाता है। तो चश्मा हटाने के लिए क्या करा जाता है, दो तीन टेक्नोलॉजी हैं, जैसे कि लेसिक है। लेसिक के अंदर हम लोग आपके cornea को छील कर या फिर cornea के कुछ टिश्यू हटाकर आपके चश्मे का नंबर ठीक कर देते हैं। cornea के अंदर basically plus forty dioptre power carry करता है हमारा cornea. तो हम माइनस की पावर अगर हमें हटानी है तो इसमें से कुछ टिश्यू रिमूव कर देते हैं तो माइनस की पावर हट जाती है। प्लस की पावर हटाने के लिए थोड़ा पेरीफेरी में हमें टिश्यू रिमूव करने होते हैं, उससे प्लस की पावर हट जाती है। बात करें आईसीएल की, तो आईसीएल के अंदर हम लोग आपकी आंख के अंदर एक आर्टिफिशियल लेंस इम्प्लांट कर देते हैं, जो लेंस आपके चश्मे की पावर कैरी करता है, वो परमानेंट आपकी आंख के अंदर रहता है। एक सर्जरी होती है आरएलई, उसके बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बनाई कि आंख के अंदर का जो नेचुरल लेंस होता है उसको हटा के आर्टिफिशियल लेंस डाल देते हैं। बेसिकली इन सब सर्जरी में क्या करा जा रहा है, आपकी आंख में जो प्रेजेंट पावर है उसको हम लोग ठीक कर देते हैं अलग-अलग टेक्निक के थ्रू। भी टेक्निक के अंदर हम लोग आपके eyeball के साइज को फ्रीज नहीं कर रहे, मतलब eyeball का आपका साइज बढ़ना बंद हो जाए ऐसी कोई भी टेक्नोलॉजी आज तक नहीं आई। तो eyeball का साइज बढ़ना ये तो हो सकता है कि आपकी आंख के अंदर हो जाए अगर आप 20 की एज में लेसिक कराते हैं। जैसे मान लीजिए अभी आज आपकी एज है 20, आपका नंबर है माइनस एट, तो ऐसा नहीं है वो नंबर 30 साल की एज में भी माइनस एट रहे।
हो सकता है 8.5 हो जाए। ये चीज़ आप लोगों के लिए एक्सेप्टेड होती है कि नंबर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। तो अगर हम 20 साल की एज में आपका माइनस आठ चश्मे का नंबर हटाते हैं तो हो सकता है वो 30 साल तक 8.5 हो जाए और हो सकता है ना भी हो। तो हम 20 साल की एज पे आपका माइनस आठ नंबर हटा देते हैं तो हो सकता है 30 साल की एज पे या फिर 25 साल या फिर 22 साल की एज पे आपका माइनस आधा नंबर आपकी आंख में आ जाए। या ये भी हो सकता है कि प्लस पॉइंट टू फाइव आ जाए, या ये भी हो सकता है सिलेंड्रिकल पावर आ जाए, क्योंकि नंबर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो हो सकता है, क्योंकि हम आई बॉल के साइज को फ्रीज नहीं कर रहे, आपके cornea को फ्रीज नहीं कर रहे कि cornea में इरेगुलरिटीज ना आए। तो अगर कोई भी कहीं भी आपको आई डॉक्टर या फिर किसी भी हॉस्पिटल में ऐसा बताया जाता है कि LASIK surgery या फिर आईसीएल या फिर पीआरके सर्जरी को कराने के बाद आपके चश्मे का नंबर ज़िंदगी में कभी नहीं आएगा, तो ये एक मिसगाइडेंस है। साथ में लेसिक और आईसीएल कराने के बाद हमारा एज रिलेटेड जो पावर होती है, पास का नंबर, वो भी आता है आफ्टर द एज ऑफ 40। अगर इसके अलावा और कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। कमेंट अगर अच्छी लगी तो उस पर पूरी प्रॉपर वीडियो जरूर डाली जाएगी। अगर हमसे कंसल्टेशन करना है या फिर आप भी अपना लेसिक कराना चाहते हैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ, नीचे दिए नंबर पर कॉल करके अपनी फ्री कंसल्टेशन आप बुक कर सकते हैं। So thank you for watching my video, please like and subscribe.